नमस्कार भाईयों कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूं अच्छे ही हमने हमारे भाई ने जिनका नाम प्रकाश है टेलिग्राम पर मुझे मेसेज किया और उन्होंने जो मैंने भी एक दो दिल पहले विडियो बनाया था अंदिर विश्वास विश्वास के उपर और उसमें मै सोचने लगा कि यार क्या यह पॉसिबल है क्योंकि मेरे साथ यह चीज नहीं हुई मेरे साथ यह चीज नहीं हुई और आपको भी सुनना चाहिए पूरा विडियो तरह दियान से देखना है अब उन भाई बैतने भाईया जिस पर बीटी है उसे ही पता होता है जो प्रकाश कुछ भी कर लो आप इससे बाहर नहीं निकल सकते हैं अब पूरी वीडियो ज़्यान से देखना कि प्रकाश भाई ने जो है मुझे यह मैसेज भीजा और क्यते भीया में पिछले जो है आट एक साल से आट नौ साल के लगपक मास्टिबेशन से एडिक्शन में आपके प्रकाश भाई कहरा है मैं अरस फहर उनौस होता है तो मुझे कैसा में रहा हूँ ये थे मुझे मुझे आप वहां मुझे एसा अंदर ही अंदर एक्मिमाइब भर होगा दोल वाल्प फैमी कोई होगी। हमारे पैरेंट्स जो है मम्मी पापा दोनों काम करते हैं जॉब करते हैं वो बाहर चले जाते हैं मैं भी पढ़ाई लिखाई करता हूँ कि जातर हम भाई भेहन जो घर में जब रहते हैं हमें अजीब सी नेगेटिविटी फील होती है और मैं जैसे कि इनने बताया प्रकाश भाई ने है कि मैं आठ एक साल से मास्टुबेशन के एडिक्शन में हूँ तो इससे तो मैं बहुत ही जादा फीलित हुई क्योंगी पढ़ाई में मेरा मन नहीं लगता है जबरदस्ती पढ़ाई कर रहा है आप जो भी मुझे उपाय बताते हो, मैं पूरा करने की कोशिश करता हूँ लेकिन यह सब ब्लैकमेजिक के काला जादू मुझे ऐसा लगता है, यह प्रकाश भी कह रहा है कि मुझे ऐसा लगता है कि किसी ने हमारे परिवार पर ये कुछ काला जादु किया हुआ है और मेरे पैरेंट्स भी इसमें बिलीव करते हैं आज भी वह से हमारे घरों में ये चीज मानी जाते हैं कि काला जादु ब्लैक में चिप होता है शैतानी तागत होती है जैसे कि हमारे हिंदु धर में भूति पिशाच इसलाम में जिन और क्रिश्टिन में शैतान वग्या इस बता आजाता है हर एक मतब एक पॉजिटिव एनर्जी है तो एक नेगटिव एनर्जी भी है और आप कहते हैं कि नाम जब करो या ऐसा करो या प्रहमचारिका पालन करो तो क्या ये negativity ये जो black magic कि क्या ये दूर हो जाएगा मैं आप से कह रहा हूँ कि ये दूर नहीं होता मैंने भी प्रत्न किया, मैंने भी कोशिश की और अगर आपके पास कोई उपाय हो पियार ये वोटिव तो हमें बता ताकि मैं इससे बाहर निकल सकूँ अब मेरे भाई मेमान दरिसाब को सच बताता हूँ और कुछ रास्ता बताता हूँ शायद ही आपके काम आजाए और बाकि जो मेरे भाई देख रहा है थोड़ा ज़रा समझने की कोशिश करना और जो मैं समझा रहा हूँ थोड़ा समझना किसी के बारे में ऐसा बुरे-बुरे ख्याल हाना ऐसा लगना कि मेरे घर वाला या कोई मेरे पैरेंट्स के साथ में या मेरे बड़ने निय्वरा जिस्तर के साथ में मेरे साथ मेरे साथ कुछ गलत ना इसा रगता है कि उन्हें कोई चकड़ा हुआ है, एक बात तो यह होती है, शायद आपकी गलब फह्मी हो, मेरी बात को समझ न प्रकाश भी थोड़ा, अब आप कहते हैं कि मुझे इस तरीके के ब्रह्म होते हैं कि कोई खिड़की से छांक रहा है, या कुछ इस प्रकार की कि म में भी ऐसी चीजे महसूस की, हला कि इन्होंने और भी बात बोली थी, बहुत लंबार मेसेज था, वह थोड़ी बात तो मैं भूल भी गया, उन्होंने ये भी कहा था कि मेरे जो आंगन है घर का, वहाँ पे कुछ ऐसी चीजें दिखी, जिससे मेरी ममी पापा भी घबरा ग लाल कलका निवुटाई, अब इसमें मैं यही कहूँगा, देखिए, जैसा कि आपने मेरे भाई कहा, कि जिस पर बीदती है, वही जानता है, मेरे उपर इस तरी की कोई परिस्तिती नहीं आई, और ना मैं चाहता हूँ मेरे किसी भाई के उपर ऐसा कोई negativity है, यह इस तरी की कुछ भ्रम हो सकते, क्या होता है कि हमारे दिमाग बहुत ज्यादा पावर्फुल है, मेरे बात को समझने कोशिश करना, यह दिमाग बहुत ज्यादा पावर्फुल होता है, यह मतलब अगर इसमें आपने यह कह दिया है कि आप कमजोर हैं और आपने मान लिया, अगर आपन वोपिव से लिए आप जीए कि कुछ कैंषे में अब आप देखने लिए लिए अब देखने लिए ने लगता बंक हम चाहे लेटे हैं अब कमरे में अब आपको आप नी अब कुछ हेतो ने यह एक दिमाग का भ्रहाम होता है जाद मैं जो कह रहा हूं उसको समझने कोशिश करना ऐसे भाई को साथ हुआ होगा जो रात में होरर कंटेंट देखना शौक रखते हैं देखते हैं तो देखते देखते हैं उन्हें ऐसा लगता अगर जरा सी हल्किसी भी क्योड की आवाज जा रही है यह दर्वासे की या कुछ भी अगर किसी की भी कोई आवास आ रही होगी तो थोड़ा थोड़ा दर रखना लगता है क्योंकि हम जो चीज देख रहे हैं तो हमां दिमाग के बस गई है ठीक है अब वह चीज कई ना कई हम आजू बच देखने लगते हैं शौल य तो आपने छीजा कभी बहसुस करी होगी कि यहां इसा होता है दर ज्यादा लगता है तो यह दिमाग ये भ्रहं पेदा करने के कोशिश करता है अगर आप हो सकता है आपने आपके अंदर इतनी ज्याद़ा नेगरिटिविटी हो आपने शाइप को जैसी और चीजा देखी ह तो जैसे कि मैंने यह सब आप समझ ने कोशिश करिएगा तो हो सकता है यह चल हो एक माया हो एक भ्रह्म हो ठीकिए ऐसा कुछ नहीं है बस आपका दिमाग ही आपको इस सब चीज़ा दिखाने की कोशिश कर रहा हो और इसके लिए उपाय में कुछ आपको यही पता हुआ लेकिन आपने जो बातें बताई ही कि मजयांगन में एक नीभू था लाल का लरका नीभू कोई साया जैसा हम मैसूस करते हैं तो भाई में इसके लिए सब सब पहले आपको जो हमारे हिंदू कल्चर में हमारे हवन हवन घर की जो है ना कोई negativity होती है जैसे कि हम नए घरा में प्रवेश करते हैं तो अगर हमें उस घर में ऐसा लगता है कुछ की ऐसा है आलकि यह कोई अंदर विश्वास नहीं है आप हवाली सत्यनारिक कथा जरूर करें अगर को सब्सक्राइब बिल्कुल करें टेफिनेटली तो कि आपकी जान से बढ़कर नहीं है और अगर आपको अगर आप ब्रह्मिचर पालम कर रहा है मसबूती से हैं इक आग्रचित हैं इस्थिर बुद्धी वाले हैं तो आप हर मुसीबत का सामना कर पाएंगे लेकिन ऐसी प्रस्थिती जहाप मास्टिबेशन भी कर रहे हैं नेगटिविटी है चारों और यह नीवू मिल गया ना पूर्स जाले टेंशन है घर में ममी पाफ़ जॉब करते हैं लेकिन उनकी भी हाले टाउन रहती कभी स्वस्त होते हैं कभी तो यह चीज़ें थोड़ा मतलब समझना कोशिश आप हवन जरू करें घर करें घर में सत्तनार्ड की कथा करा हैं और भगवान पर पूरा आपको नाम जब करना है नाम जब करें हवन करें संदरकान का पार्ट करवाएं तो मुझे ऐसा लगता है कि यह सब दूर वो जाएगा आपको जरूरत है खासकर हनुमान चालिसा इसका पार्ट भी ज़रूर करें और मुझे पूरा विश्वास है अगर आपने पूरे भी का दिया प्रिजलिब करेंगी नहीं तो तेल का इसकी करें लेकिन साथी साथ घबराएं नहीं क्योंकि आप बहुत ज्यादा है ना आपने नेगटिविटी को बहुत एक्टम उपर करती है अगर भूत पिसाज यह सब ऐसी चीज़ वहीं हमला करती है नेगटिविटी भ छिसका अपने उपर वरोसा नहीं होता वहीं पर यह यह हमला करते हैं ने लेकिन जिसको विश्वास है अपने उपर अपने इश्ट पर विश्वास है नामचःप करता है और जिसका चाहता हूं मुझे पर और यहाँ आप यह विलिव करता हूँ इनमें लेकिन उनसे ज्यादा सकारात्मा पूंजा पर जिसके इसंतों विश्वा कूंहीं जैसे रेटना जीसे विज्वाइल से होती है तो gegen से तो द गत्म होता है वह तो होता है उसकी किसमत वेश्चा है ये उपर से वो एडिक्शन में काम दासना से घिरा हुआ हर पक्त लिप्त रहना गंदे-गंदे थोड़ साना ऐसे डिक्ति वो तो पुछ जल्दी जगती है हाले कि मैं यहीं कहूंगा शरण में रहिए आप देखो मैं यह नहीं दोस्त आप किसी भी कहीं से भी हों को इसे हिंदू हो उसले मौसिक हो इसाइन अपने इश्ट पर विश्वास रखिए ठीक है ना अपने इश्ट पर भ्रोसा रखिए बाकि नेगेटिव एनरजी को अपन सब्सक्राइब करेंगे जो करेंगे वही तो होगा और घर में आपके बस जो मैंने बताया करिए बस भगवान आपको सुरक्षित रखे यह हमारी प्रातना है बस यह आपसे शेयर करना था बाकि प्रमुचर का पालन करिए बाकि मेरे भाईयों और भी महत्वकून वीडियो आएंगे यह वीडियो थोड़ा अलग था हटके था और जिसे कि मैं प्रकाश भाई काफी परशान है ठीक है बस अपने विश्वास रखिए अपने उपर विश्वास रखिए चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद